नमस्कार, उनकी कलम मेरी आवास में आप सभी का स्वागत है। आए सुनते हैं कहानी बाबुजी की जमीन जिसे लिखा है लेखी का दीपक शर्मा जी ने। हमारे पर जमीन क्यों नहीं है? बाबुजी की जमीन की बाद पहली बार मैंने अपने साथ में वर्ष में उठाई थी। जब मेरे जमीन दात आओ, हमारे घर पर बासमती, मूंग और उड़त की तीन बोरियां पहली बार लाए थे। मेरी जमीन की सौगात है। मेरे दादा की मृत्यू उस समय हाल ही में हुई थी, जो अभी तक हमारे लिए अनाज और दाले लाते रहे थे। तुम्हारी जमीन की है? क्योंकि हमारे पास अपनी प्रिंटिंग प्रेस है। एक थपकी के साथ बाबुजी ने मुझे अपने कंधे पर उठा लिया था। उस समय उनके कंधे खुब चौड़े थे और काठी भी खासी मजबूत। वह जमीन है? ताउ हसे थे, जो फसल उगाने की बजाए काले कागज उगलती है। कागज काले नहीं करती। बाबुजी नराज हो गए थे। उन पर मोती उकेरती है। भाई, नुकसान की बात बहुत करता है। ताउ तब नहीं जानते थे बाबुजी का वह च्छाप खाना 35 साल बाद इतनी उची कीमत पर भिकेगा। सौ गुना लाब के साथ सारी कीमत तो जमीन की है। छापे खाने और उसके उपर बने मकान की खरीत का भाव बताते समय प्रॉपर्टी डीलर बोला था। जमीन की? मैं ठिटका था। और क्या? उपर मकान एकदम खसता हाल है और छापे खाने की मशीने बहुत पुरा नी। आज की ओफसेट और रोटो ग्रेवियूर प्रिंटिंग और मल्टी कम्प्यूटराइज टाइप सेटिंग के जमाने में या लेटर प्रेस सिस्टम वाली टू कलर शीड फेड फ्लैट बेड वाली सिलिंडर प्रेस के कोई क्या दाम देगा? हम हम मैंने सेर हिलाया था बाबुजी की जमीन की धरातल उसकी समढ से बाहर थी जिस जमीन को बाबुजी आखिर तक पकड़े रहे वह जमीन ना कभी बेची जा सकती थी ना खरी दी उसकी लंबाई चोड़ाई भी माप के बाहर थी वह अब मेरे अंदर घर किये बैठी है लेकिन अफसोज मैंने उसे घर दिया उन्हें खोने के बाद उन्हें खोने के दिन मैं डॉक्टर दुरगादास बोल रहा हूँ उस दिन 11 बजे मुझे मेरे पॉलिटेक्निक पर फोन आया बाबुजी आपके पास हैं मा की मृत्यू के बाद ही से मुझे खटका था बाबु हाँ उन्हीं दिल का दौरा पड़ा है मैंने अपने नर्सिंग होम में दाखिल करा दिया है आयसियू के के बिन नंबर पांच में हैं तुम्हें फोरन आ जाना चाहिए मैं पहुँच रहा हूँ मेरे पॉलिटेक्निक से छापे खाने की दूरी 20 किलोमीटर से कुछ उपर ही थी बलकि इसी दूरी का हवाला देते हुए मैंने बाबुजी का मकान 1992 ही में छोड़ दिया था उसी साल मुझे इस पॉलिटेक्निक में अध्यापन कारे मिला था और यहां के छात्रावास का एक कमरा मुझे सहज में मिल गया था मेरे विवाह के उपरांद फिर यहां के आवास छेत्र का एक फ्लैट ही मुझे नियमा नुसार अलोट कर दिया गया था और मा और बाबुजी से पारस पर एक दूरी बनाए रखने का यह दोहरा कारण बन गया था असली कारण कुछ और था असल में अपनी किशोरा वस्था तक पहुँशते पहुँशते मा और बाबुजी के प्रती मेरी बच्पन की आस्था लड़ खडाने लगी थी मा के गैर हिंदू होने के भेट को समझ लेने के कारण और यह समझ मेरे कुछ परिचित ठाकुर परिवारों और बाबुजी के परिवार जन के मा के प्रती अलगाव भरे व्यवहार से उपजी थी और साल दर साल बढ़ती चली गई थी एक नए भाय के साथ इसाई धर्म की मा के बेटे होने के नाते विशुद्ध या ठाकुर लोग कहीं मुझे अलग न छिटक दे एक नए क्रोध के साथ बाबुजी ने उन्हें मेरी मा बना कर क्यों मुझे वन्शागत कुलींता से वन्चित कर दिया एक नए वित्रिष्णा के साथ बाबुजी के निरिश्वर वाद के प्रती मा के युशु मसीह को अपना इश्वर मानने के प्रती फिर मा और बाबुजी से विमुख होकर मैं अपने ताउ ताई की ओर घूम पड़ा था अपने विवाह की व्यवस्था और आयोजन के लिए भी मैंने उन्ही को आगे किया था मेरी पत्नी उन्ही की देखी भाली विसुद्ध प्रजनित ठाकुर परिवार से रही जिसे मा को एक ग्रिह स्वामिनी के अधिकार देने सुईकारे नहीं थे नर्जिंग होम के ICU के बाहर सबसे पहले मुझे अपना पुराना नौकर कुंदन दिखाई दिया और बाद में बाबु जी के छापे खाने के पाँचो कर्मचारी सभी सकते में थे बाबु जी कैसे हैं? मैंने पूछा कुछ मालूम नहीं कुंदन ने कहा मैं कैबिन नंबर पाँच में बढ़ लिया थ्रेडी अंकल एक समूँ के साथ वहां बाबु जी का ब्लड प्रेशर माप रहे थे मैंने उनकी दिशा में अपने हाँज जोड दिये उन्होंने अपना सिर हिला दिया चिंतित मुद्रा में बाबु जी अचेत थे मगर उनके हाथ और पैर सिहर रहे थे शायद अपने से सम्रिध ECG मसीन के कारण जिसकी स्क्रीन पर एक ग्राफ निरंतर उचल रहा था ब्लड प्रेशर अभी काबू में नहीं आ रहा थ्रेडी अंकल ने अपनी ब्लड प्रेशर की मशीन समेटते हुए कहा अगले चार घंटे पूरी चौकसी रखनी होगी क्या रेडिंग है? मैंने पूछा 220 बटे 140 लगता है इधर अपनी ब्लड प्रेशर की दवा ठीक से नहीं ले रहे थे शायद मैं जेब गया बाबू जी के ब्लड प्रेशर की मुझे अभी तक कोई जानकारी नहीं थी इधर उन्हें मिले हुए मुझे कई महीने हो चले थे फोन पर यदा कदा जब उनसे बात होती भी थी तो उनकी आवाज में मैंने हमेशा पहले वाला दम पहले वाला जीवट और पहले वाला आक्रमड ही पाया था मेरे साथ हाओ थ्रेडी अंकल ने मुझे अपने पीछे आने का संकेत दिया जी अंकल मैंने कहा तब तक मेरे ये दो डॉक्टर और यह नर्स बने रहेंगे उन्होंने पीछे रह गए अपने समूह की और संकेत दिया ये सर समूह ने हामी भरी बाबुजी बचेंगे तो जैसे ही हम केबिन से बाहर हुए मैं पूँच बैठा मालूम है उन्होंने अपनी बाह से मेरी पीट घेर ली जब तुम्हारी मा के बारे में मैंने उन्हें कहा शायद वे अब बचेंगी नहीं तो वे क्या बोले बचेंगी कैसे नहीं वह मेरे अंदर हमीशा बची रहेंगी उन्हीं की बात दोहराऊंगा वे जरूर बचेंगे तुम में मुझ में उनका होंसला बचा रहेगा तुम्हारे साथ मेरे साथ मालूम है उनका होंसला कैसा होंसला था सिविल सर्विसेज में बैठे नहीं आए आगे बढ़ लिये छापा खाना खरीदा नहीं चला मगर वे उसे चलाते चले गए बिना जुके इसाई लड़की से प्रेम हुआ तो उससे शादी कर ली परिवार ने विरोध किया तो केचहरी में जाकर रजिस्टरा से साधी का सर्टिफिकेट हासल कर लिया पूरी जिम्मेदारी के साथ कैंसर उसे लील ले गया तो उसे उसकी शानसार कब्र दी पूरी धज से दुनिया की ऐसी की तैसी हौसला है हौसला अटूट और मजबूत कोई कितने भी हतियार खड़ खड़ाए आप अपने हतियार सीध में मिलाते चले गए थ्रेडी अंकल बाबुजी के गाउं के थे अपनी डॉक्टरी की पढ़ाई के दिनों तक मेरे दादा के आश्रित राज्य के लाभ भोगी भी रह चुके थे बेशक अपनी पढ़ाई खत्म करते ही वे अपने भावी ससुर के संडक्षन में चले गए थे जो उन्हें स्थानिय मेडिकल कॉलेज में पढ़ा चुके थे और रेटायर होने के बाद अपना यह नर्सिंग होम खोल लिया था यहीं से सन 1986 में 3D अंकल ने चापे खाने के बिखने की संभावना की सूचना बाबुजी को दी थी चापे खाने का पुराना मालिक इसे बीच कर टीवी के एजेंसी खरीदना चाहता था इधर बाबुजी भी उस साल के आते आते इस थानिय युनिवस्टी में में कर लेने के बाद सिविल सर्विस परिक्षा में तीन बार विफल हो चुके थे और उन दिनों अपने लिए कोई विकल्प खोज रहे थे ऐसे में इस चापे खाने को चलाने का प्रस्ताव उन्हें भागया था मेरी मा से भी बाबुजी इसी नर्सिंग होम में मिले थे जहां वह एक नर्स का काम कर दी थी दोड़ कर यहां दवा और इंजेक्शन ले आओ फिर ऑक्सीजन का प्रबंद करना होगा जी अंकल बाबुजी कैसे हैं आईसीउ के बाहर डेरा डाले छापे खाने के आदमी और कुंदन मुझे देखते ही मेरी और बढ़ाए कुछ पता नहीं मैं एक सून्ने में विचर रहा था अभी तो कुछ सामान लाना होगा आप हमें बताईए सभी लगवग एक साथ बोल पड़े हम सब कर लेंगे आप बाबुजी के पास बैठिये और खरीद के रुपए अपनी जेब से मैंने अपना बटवा निकाल कर खोल लिया अभी कुछ मत दीजे भया जी कुंदन ने कहा इस इलाके का चपपा चपपा बाबुजी को जानता है मानता है हम राम प्रसाद के साथ विंध्याचल को भेज देते हैं और ये सारा समान भी लाए देते हैं थ्रीडी अंकल की परची मैंने ना बढ़े हाथों में थमा दी आज सुबह ही से बाबुजी का जी अच्छा नहीं था कुंदन ने मुझे इस निक्धिता दिखाई अम्मा की आलमारी खोले बैठे थे चाय नहीं पी हमने बिरले ही देखे हैं साड़े आठ के करीब हमारे पास आए हैं एक प्रेस्मेन भी शुरू हो लिया हाथ का मेक रेडी फॉर्म हमें थमाए हैं फिर चेस में जब हम ले आउट जमाने लगे हैं तो हमसे बोले हैं लॉक अप करते समय कलर वाले फॉर्म की अंडर ले का जरूर ध्यान रखना कोई तस्वीर आउट ओफ रेजिस्टर ना होने पाए इस फॉर्म की तयारी में मैंने बहुत घंटे खपाए हैं और हम हसे हैं मेक रेडी का यह चक्कर अब छोड़िए नई मशीने लाईए और इलेक्ट्रानिक पेज मेक अप शुरू करवाई है और बाबुजी ने क्या जवाब दिया मैं उत्सुख हो लिया दो तीन साल पहले जब मैंने उन्हें यह सुझाव दिया था तो वे मुझ पर डपट पड़े थे जब यह छापा खाना मेरे साथ खत्म ही होने वाला है तो तुम इसकी फिक्र क्यों रखते हो जवाब वही पुराना वह प्रेसमेन गंभीर हो गया यह मशीने मुझे पहचानती हैं और मैं इन्हें इस जवाब पर सिलेंडर का प्लेट लगा रहे विंध्या चल भी हस दिये हैं नई मशीने भी पहचान लेंगी आप उन्हें लाईए तो शहर के प्राइम कमर्शियल एरिया पर आपका छापा खाना खड़ा है इसका एक चोथाई हिस्सा भी बेचेंगे तो उन मशीनों की खरीद निकल आएगी और बाबुजी जलाए हैं चलो अभी तो काम शुरू करो फिर करीम रबर रोलर पर इंक लगाए हैं दूसरा प्रेसमेन बोला और रशीत फाउंटेन को एज़ेस्ट करने में लग गए हैं और इधर हम ग्रिपर्स से डिलिवरी करने को अपनी ट्रे तयार किये हैं और सोच रहे हैं बाबुजी प्रेस का बटन अभी दबाएं की दबाएं की तभी देखते हैं की एका एक फर्श पर बैठ लिये हैं और डॉक्टर साहब का नाम पुका रहे हैं डीडी और राम प्रसाद नर्सिंग होम की तरफ दोड़ पड़े हैं और हमसे जो अम्मा की समाधी के लिए फूल मगवाएं हैं हम वे फूल लिए हके बके खड़े हैं कुंदर ने कहा जब डॉक्टर साहब अपने नर्सिंग होम से बाबुजी के लिए स्ट्रेचर मगवाएं हैं तीसरे घंटे जब बाबुजी की चेतना लोटी तो उस समय मैं उनके साथ था अकेला इस बीच ऑक्सीजन का प्रबंध भी मुझसे सुलह करनी होती वे ऐसे ही अंग्रेजियत दिखाया करते थ्रेडी अंकल को बुलाओं आगे बढ़ा हुआ उनका हाथ मैंने अपने दोनों हाथों से ढाब लिया नहीं अभी नहीं उनका स्वर बहुत धीमा बहुत कमजोर था एलिस की आज बरसी है पहली बरसी मा का नाम एलिस था हाँ मैंने कहा मा के अंतिम संसकार पर हुई अपनी बहस मुझे याद आ गई मैं मा का दाह कर्म करना चाहता था मगर बाबु जी उन्हें कबरिस्तान में दफनाने पर अड़े रहे थे एलिस अपने आखरी दम तक युसू को अपना इश्वर मानती रही है और मैं सिर्फ उसी के लिए जवाब दे ही रखता हूँ किसी भी दूसरे जन के लिए नहीं फिर मेरी ताई ने आगे बढ़कर मुझे मेरी पत्नी और बच्चों के सामने याद दिलाए था अपनी शादी के समय भी इन्होंने अपने मन की मानी थी पूरे परिवार की अव मानना करते हुए कचहरी में जास शादी रचाई थी और मैं जमीन में गड़ गया था मेरी बेटी उस समय अपने चौधमें साल में दाखिल हो रही थी और बेटा ग्यारवें साल में एलिस के लिए तुम्हें आज कुछ करना होगा बाबुजी फुस फुस आए उसे तुम्हें अपने दिल में जगह देनी होगी अपने अंदर तुम्हें अपना बचपन बचा रखना होगा बिना मुझे कोई चेताब नहीं दिये बाबुजी की दिशा से उच्छाल मेरे कलेजे में आन उत्रा मेरी समूची देह में एक थरथरा हट एक तड़पड़ा हट दोड़ती हुई आ गई मेरे अंदर कुलबुला रही सुपकियां बहार निकल भागी और मैं रोने लगा मा के लिए, बाबुजी के लिए, अपने लिए क्या हुआ, बगल वाली के बिन से एक नर्स वहाँ पहुची बाबुजी को देखिए, मैंने अपने को सम्हाला नर्स ने स्क्रीन पर अपनी नज़द दड़ाई वहाँ तरंगे कलाईया मार रही थी नर्स उसी पैर लोट ली अगले ही पल थ्रेडी अंकल केबिन में अपने समूह के साथ चले आए उक्सीजन मास्क लगाना होगा उन्होंने अपने समूह को संबोधित किया उक्सीजन के बावजूद बाबुजी लोट नहीं पाए प्राण विहीन उनकी देह के साथ वह रात मैंने छापे खाने वाले मकान पर बिताई कुंदन ने दो एक बार कहा भी कि सुबह तक वह भी बाबुजी के पास रहना चाहेगा मगर मैंने उसे नीचे बने उसके कमरे में वापस भेश दिया मेरे मुबाइल पर मेरी पत्नी ने भी मेरा वहां साथ देने का प्रस्ताव मेरे सामने रखा परंतु उसे भी मैंने ढाल दिया मुझे वहरसी अकेले में उस खूटे से बाननी थी जिसे इतने साल मैं दाओं पर रखे रहा था एक सतही खूटे के बल उचलने के लोब में आशा है कि यह देस परशी कहानी आपको बहुत ही पसंदाई होगी अगर कहानी पसंदाई है तो मुझे प्रोथ साहत करने के लिए एक लाइक करें अपनों के साथ जादा से जादा शेयर करें नीचे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके बताएं कि आपको कहानी कैसी लगी और अगर आप इस परवार का हिस्सा बनना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं जिससे आगे आने वाली है कहानी आपको समय पर मिलती रहें फिर मिलती हूँ एक नई कहानी या कविता के साथ तब तक के लिए आप सभी का कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद